आंकड़ा वो 400 पार है, वो ये आंकड़ा और क्या 417 के आसपास में हमारा मन है कि 417 आएगी। उन दो लड़कों की गुंडई, जो मुलायम की सरकार थी, जो गुंडई वहाँ के लोगों ने झेली, वो लोग नहीं चाहते कि दोबारा इनके सांसद आए और गुंडई दोबारा हो। तो इसलिए 80 में से अठहत्तर सीट हमारी एनडीए गठबंधन की वहाँ पे आ रही है। दो सीट का अभी हेर फेर है। संविधान संविधान की हत्या दिल्ली में हो रही है, एक तरफ़ केजरीवाल करता है और दूसरी तरफ़ इसकी बहन ममता बनर्जी, वो भी संविधान की हत्या तार तार करती है। आज जनता उसका जवाब बोर्ड से दे रही है, क्योंकि अब जमाना हाथ हाथ चलाने का नहीं है, ना पैर चलाने का है।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूँ आपके साथ अर्जुन खजूरिया। आखिरकार ढाई महीने के लंबे चुनाव के बाद, सात चरणों के लंबे चुनाव के बाद 543 लोकसभा सीटों का जो एग्जिट पोल है अलग अलग एजेंसीज का सामने आ चुका है। लेकिन सब एजेंसीज के एग्जिट पोल में एक बात कॉमन है, वो ये कि बीजेपी फिर से सत्ता में लौट रही है, एनडीए फिर से सरकार बनाने जा रही है। लेकिन अहम बात यह है कि सबने जो आंकड़ा दिखाया है साढ़े तीन सौ से पार है और कई सारे आंकड़ों में 400 टच कर रहा है। आइए बात करते हैं, हमारे साथ रवि नेगी जी मौजूद हैं। सर, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दिल्ली में इस समय हम मौजूद हैं। सबसे पहले शुरुआत करूँगा दिल्ली से ही। दिल्ली का एग्जिट पोल अगर हम देखें तो कांग्रेस ने कहा हमने कोलिशन किया है आम आदमी पार्टी के साथ और एक ग्रैंड अलायंस किया है, सातों सीटों पर बीजेपी को हराएँगे। लेकिन मैक्सिमम जो पोल्स हैं वो छह से सात सीटें बीजेपी को यहाँ पर दिखा रहे हैं और वो जीरो से एक पर सिमटती हुई नजर आ रही है एग्जिट पोल। लेकिन सभी आम आदमी पार्टी के नेता, कांग्रेस के नेता नकार रहे हैं इस एग्जिट पोल को।
ये इनका दोहरा चरित्र है। जब ये यही सीटें तेलंगाना जब दिखाता है तब तो ये एग्जिट पोल बहुत बढ़िया है। यही सीट अगर केरल दिखाता है तो एग्जिट पोल बहुत बढ़िया है। पर यही सीटें अगर वो दिखाते दिखा देते हैं कि दिल्ली में सातों सीट आ रही हैं, मध्य प्रदेश में पच्चीस सीटें आ रही हैं और, और राजस्थान में सीटें आ रही हैं, तब ये कहते हैं कि एग्जिट पोल झूठा है। और ये तो एग्जिट पोल की बात है। अभी आप, आप थोड़ा सा सब्र करिए, चार तारीख के बाद यही लोग ईवीएम, ईवीएम में आ जाएँगे। आज ये, आज अभी तो ये एग्जिट पोल को नकार रहे हैं, कुछ देर बाद ईपीएम, ईवीएम को गाली देना चालू करेंगे। ये जनता जान चुकी है, जो बिन, बिन दूल्हे के जो बारात जारी है उस, उस बारात में जाने के लिए कोई तैयार नहीं है, क्योंकि इनका दूल्हा अभी तय ही नहीं था। भारतीय जनता पार्टी एनडीए सरकार का दूल्हा तय था कि, कि दूल्हा मोदी जी हैं, पर इनका दूल्हा कोई नहीं था। एक तरफ केजरीवाल कह रहा था मैं दूल्हा हूं, एक तरफ ममता कह रही थी मैं, मैं, मैं दुल्हन हूं, और एक तरफ राहुल गांधी कह रहे थे मैं दूल्हा हूं। तो किसी को नहीं पता और जनता जान चुकी है ऐसी सरकार को सत्ता देकर, देश देकर देश को दोबारा बदहाली में नहीं भेजना।
एग्जिट पोल की अगर बात करूँ, मैं कुछ राज्यों पर विशेष ध्यान लाना चाहूँगा। जैसे पीएम मोदी बार बार उन्होंने जिक्र किया कि आपको तीन राज्यों के जो नतीजे हैं चौंकाएँगे, एक पश्चिम बंगाल, एक उड़ीसा और एक तेलंगाना। अब पश्चिम बंगाल में भी देखा जा रहा है बीजेपी को समर्थन मिला है, उड़ीसा में देखा जा रहा है, और तेलंगाना जहाँ पर इन्हीं की आम आदमी पार्टी की सहयोगी एक हिसाब से कहा जाए बीआरएस जिनकी सरकार थी, वो उनके तो बिल्कुल जीरो पर आ चुका है आंकड़ा और एनडीए अलायंस वहाँ पर जो है एक तरफा निकालता हुआ नजर आ रहा है चुनाव।
चंद्रबाबू नायडू और जो एनडीए गठबंधन है वो बहुत मजबूत तरीके से आ रहा है, क्योंकि जिस प्रकार टीआरएस ने जो जो आए दिन बयान दिए, जो बोला और जो मोदी जी की छवि को बार बार धूमिल करने के लिए बार बार जो अपशब्द कहे, तो तेलंगाना की जनता जान चुकी है और एक तरफा वहां पे तेईस से चौबीस सीट मुझे लगता है दिखा रही है और ये अपने आप में बहुत ऐतिहासिक है। और आप आ जाओ उड़ीसा में, उड़ीसा में जादू देखिए, उड़ीसा में सीटें हमारी बढ़ रही है। आप आ जाइए केरल, जहां हमारा खाता नहीं खुलता था, उस केरल में भी हमें हमें तीन सीटें, दो सीटें दिखा रहे हैं। आप आ जाइए पंजाब में, जहां इनकी सरकार है, वहां हमारी सीटें बढ़ रही है। आप आ जाइए दिल्ली में, दिल्ली में जो ये तीसरी बार सरकार बनाई है इन्होंने आम आदमी ने, वहां भी सात के सात सीट बीजेपी को दिखा रही है। कहीं ना कहीं ये मोदी जी के चेहरे पर चुनाव लड़ा गया है और देश की जनता चाहती है कि एक मजबूत है सशक्त सरकार बने, इसलिए नरेंद्र मोदी को लोग जिता रहे हैं।
बंगाल पर निगाहें इसलिए क्योंकि लगातार हिंसा में सब चुनाव वहां होते हैं, चाहे पंचायत का चुनाव हो, असेंबली का हो। इस बार भी चुनाव में हिंसा देखने को मिली, कल भी एक बीजेपी कार्यकर्ता की हत्या कर दी गई एग्जिट पोल आने के बाद। क्या लग रहा है अब वहां पर स्थिति बदलने वाली है?
संविधान संविधान की हत्या दिल्ली में हो रही है, एक तरफ केजरीवाल करता है और दूसरी तरफ इसकी बहन ममता बनर्जी, वो भी संविधान की हत्या तार तार करती है और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को चुन चुन के मारा जाता है, वहां पे चुन चुन के मारा जाता है, उनकी उनकी बहनों को, उनकी बेटियों के साथ गलत व्यवहार करा जाता है। पर आज जनता उसका जवाब वोट से दे रही है, क्योंकि अब जमाना हाथ हाथ चलाने का नहीं है, ना पैर चलाने का है। अब वोट का, अब जनता वोट से जवाब दे रही है और मुझे लगता है कि जो तानाशाही, जो ममता की तानाशाही है, इस बार वो सीटों सीटों में बदलेगी और भारतीय जनता पार्टी की सीटें वहां बढ़ेगी।
फाइनल रिजल्ट आने में अभी कुछ घंटे बाकी हैं, लेकिन उससे पहले बीजेपी के लिए एक बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। अरुणाचल में सरकार बन चुकी है, आज रिजल्ट आ गया वहां पर और सीटों का फायदा हुआ है। एंटी इनकम्बेंसी की जगह प्रो इनकम्बेंसी देखने को मिली है, पांच से छह सीटों का गेन करके बीजेपी वहां सरकार बना रही है।
मैंने आपको फिर बोला कि चारों तरफ मोदी जी का एक जादू जलवा है, जो पिछले दस सालों में जो ऐतिहासिक काम हुए हैं देश को मजबूत करने के लिए, जो देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए, जो टॉप टेन है अर्थव्यवस्था से टॉप फाइव में लाना और देश के चारों तरफ सुरक्षा को मजबूत करना, चाइना जैसे देश, पाकिस्तान जैसे देश, उनको बैक फुट में लाना, ये अपने आप में एक दौर, एक भारतीय जनता पार्टी की मजबूत रणनीति थी, तभी यहाँ हम अरुणाचल में जीत के आए। और मैं आपके चैनल के माध्यम से आपको बताना चाह रहा हूं कि 400 पार जो मोदी जी ने कहा है वो 100 परसेंट होगा। जो मोदी जी कहते हैं वो जरूर करते हैं।
कांग्रेस ये नारा देती रही कि बीजेपी जो है साउथ में जीरो और साउथ में जीरो रहेगी और नॉर्थ में हाफ हो जाएगी, लेकिन साउथ से जो परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है, एग्जिट पोल के आंकड़ों की बात करूं, केरल में खाता खुल सकता है, तमिलनाडु में जो है बहुत अच्छे आंकड़े जो है नजर आ रहे हैं एग्जिट पोल के मुताबिक। तो क्या लग रहा है वहां पर आंध्रा में बहुत अच्छे आंकड़े देखने को मिल रहे हैं?
तमिलनाडु में अन्ना अन्नामलाई करके हमारा बहुत ही यूथ है प्रदेश अध्यक्ष, जिसने मेहनत करी और जो जिसकी तारीफ मोदी जी ने बार बार करी और उसके नेतृत्व में इस बार सीटें वहां बढ़ रही हैं। केरल में सीटें बढ़ रही हैं, और चारों तरफ जहां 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 ये जीरो, हमें जीरो कहते थे, वहां वहां हमारा खाता खुल रहा है और खाते से भी ज्यादा सीटें आ रही हैं, क्योंकि पूरा देश जानता है कि एक ही व्यक्ति है जो देश संभाल सकता है, वो नरेंद्र मोदी जी है। ये देश का चुनाव है, कोई राज्यों का चुनाव नहीं है, देश का चुनाव है। इसलिए लोगों ने मन बना रखा था, वोटर साइलेंट था, वोटर चुप था, वोटर सारी इनकी हरकतें जो मोदी जी को कोस कोस के गाली दे रहे थे, वो जनता ने मन बना रखा था इसका जवाब ही हम मशीन में देंगे। और मशीन में कमल का बटन दबाकर जो मोदी जी को भर भर के इन्होंने गालियां दी, जो मोदी जी के परिवार के बारे में बोला, मोदी जी की मां के बारे में बोला, तो उसका जवाब लोगों ने वोट से दिया।
यहाँ से साथ में ही उत्तर प्रदेश लगता है और कहा जाता है दिल्ली का रास्ता यूपी से होकर गुजरता है। अस्सी लोकसभा सीटें हैं और वहां फिर से वो पुराने अपने एजेंडे पर गए, सपा और कांग्रेस की दो लड़के हमने मैदान में उतारे हैं, अखिलेश यादव, राहुल गांधी। लेकिन एग्जिट पोल के मुताबिक तो पिछली बार से भी ज्यादा सीटें एनडीए को यहाँ पर नजर आ रही हैं।
भाई उन दो लड़कों की गुंडई, जो मुलायम की सरकार थी, जो गुंडई वहां के लोगों ने झेली, वो लोग नहीं चाहते कि दोबारा इनके सांसद आए और गुंडई दोबारा हो। तो इसलिए 80 में से अठहत्तर सीट हमारी एनडीए गठबंधन की वहां पे आ रही है। दो सीट का अभी हेर फेर है। मुझे लगता है कि क्या पता 80 के 80 आ जाए। इस बार गेम चेंज होने वाला है। जिस प्रकार अमेठी में जो चेंज हुआ था 2019 में, मुझे लग रहा है कि इस बार और भी जहां जहां ये अपनी सीटें बता रहे हैं वहां चेंज होगा और 80 के 80 सीटें एनडीए को मिलेगी।
पंजाब किसी समय ऐसा था कि बीजेपी का एक से दो विधायक आना भी मुश्किल था और अभी जो यहाँ पर आंकड़े सामने आ रहे हैं कि एक तो फायदा भी मिल रहा है कि दिल्ली में अलायंस है और पंजाब में आमने सामने है, कांग्रेस को ज़्यादा सीटें मिल रही हैं, आपको कम है, अकाली दल को भी है, लेकिन बीजेपी वहां पर दो से चार सीटों पर यह दिखाया जा रहा है कि दो से चार सीटें बीजेपी भी उस पंजाब में जीत सकती है।
मैंने कहा कि आपको किसानों किसानों को भड़काने का काम कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने पंजाब में किया था, पर मोदी जी ने साफ कहा कि हम किसानों के हक में नीतियां ला रहे हैं, हम किसानों के लिए भला चाहते हैं। जिस प्रकार वो गुरुद्वारे में जा जाकर उन्होंने लोगों को गुरुवानी पढ़ी और जो साहब जाते थे उन, उनके नाम पे अवकाश रखा पूरे भारत में, और ऐसे कई चीज़ें उन्होंने करी, तो लोगों को लोगों को लगा कि पहला पीएम है जो गुरुद्वारे में जा रहे हैं, जो जगह जगह जा रहे हैं, जगह जगह बातें कर रहे हैं, तो पंजाब की जनता उनके साथ खड़ी है। और जो खालिस्तान खालिस्तान के खालिस्तान को चाहते हैं जो आम आदमी पार्टी और ये कांग्रेस के लोग, उनको करारा थप्पड़ मारा। और क्योंकि जो सच्चा सिख होगा वो हिंदुस्तान से प्यार करेगा, पर इन लोगों ने जब से ही सत्ता में आए खालिस्तान को वहां बढ़ावा दिया, पर वहां के लोगों ने कहा कि खालिस्तान नहीं होगा, सिर्फ देश भारत है और भारत ही रहेगा।
एक आखिरी छोटा सा कमेंट, कई सारे आंकड़े आए हैं, आपको क्या लग रहा है कौन सा आंकड़ा फिट बैठेगा चार जून को जब शाम तक रिजल्ट क्लियर हो जाएगा एनडीए का और इंडी गठबंधन?
आंकड़ा वो 400 पार है, वो ये आंकड़ा और क्या 417 के आसपास में हमारा मन है कि 417 आएगी।
तो आपने सुना हमारे साथ रवि नेगी जी को, अपनी बात रखी इन्होंने एग्जिट पोल को लेकर जो तमाम एजेंसीज का सामने और विपक्ष उस पर जो चीजें कह रहा है उसको लेकर के अपनी राय हमारे साथ रखे। अब आपकी इस पूरी चर्चा से जो राय हो जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें।